जय जगना, जगना जी के ख्षेत्र में, जगना जी के इस्थान में दर्शन करने का मुझे सोभागे लेगा आच, मैं पहले भी यहां आया हूँ, बाट्र में पहले भी यहां आया हूँ और अब हम एक इस खास काम के लिए हैं, जो काम हम यहीं से शुरू कर रहे हैं, एक हारिक्रम है, सुनो श्री राम कहानी, जो म्यूजिकल है, जिसमें रामायन के समध हैं, जिसमें रामायन के सिंस हैं, और काफी कुछ entertainment भी है, प्रभू की सेवा तो ही, तो क्यूंकि हम यहां से शुरू कर रहे हैं, और वो जय जगरनाच जी के आशिरवाद से ही शुरू हो रहा है, तो इसलिए हमें कहा हम दर्शन भी करने कर से भागे प्रात कर लें, उनका आशिरवाद ले लें, उनकी आस्थ आस्था है भगवान श्री राम में, और वो भगवान राम के स्वरूप में मुझे देखते हैं, यह शायद इसलिए हुआ कि पहले कभी इतना पॉपुलर कोई चीज भूई नहीं थी, और इतने सालों तक कुछ और हुआ भी नहीं है, तो इसलिए उनके मन में, बहुत सारे में जाने साथ , नहीं हैता है, और विदैयर को इसलिए है नहीं है भी इतना म संक्रिता में भी नहीं बह। आगल भी है। आपित करें इसारी चीजने जो है अब भी देख से कि भगवान राम का जो अब फिर से जो आस्था लोगों में बढ़ी है उससे इसारी बाते पैदा होगी जो सारी संस्कृती सारा मॉरल सब कुछ हमें देती है तो मुझे लगता है ये बात अब फिर से बच्चों के मन्ने मा परिवारे प्रेम जो है फिर से बढ़ना चुरू हुआ है उससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती थी बस यह कि इतने सालों के बाद हुआ है पहले हो जाता तो शायद और भी ज्यादा अच्छा होता पर जब भगवान की मर्जी होती है तभी आते है ना यह भी तो आते ह प्रत अजरे का है कितनी अच्छी बात है कि मुसीबत के समय में भगवान फिर से पता आ रहे भागाम कभान कभ आते हैं ये बंवान को यार्धी करते हैं तो कोवge के इतने भारी संकट में राम जी फिर से पता रहे बहुत अच्छी बात है नहीं, राम कथा तो हर जगा ही होती है और यहाँ तो बहगवान जगंदा के साथ बहगवान हनुबान भी है झाला? क्योखिर जाते समये चिर श्रिराम हनुबान जी ची कहने ते कहने लगे तनका कहीं नहीं जाना है जगर्णाजी आएंगे तुम्हें उनकी सिवा करनी है तो जहां हनुमान हूँ वहां तो राम कदा होनी है जए जगर्णाजी जए जगर्णाजी